लेन सभा में उपस्थित सारे भाईयों को पढ़ना प्रम्पुज्य गुर्देव प्रम्मन निये माता जी की असी मनुकंपा बनी रहे ऐसी मंगल कामना इवाप्रकोस्ट के तरफ से है मित्रो अभी आपने सुना हमारे बड़े भाई जो की कभी पटना में हम जैसे अंगर डिवाओं को सही राह दिखाते थे आज पत्रकारिता जगत में काफी नाम है आदर्निय उजोल भाईया को आप लोगों ने सुना होगा बहुत कुछ सीखने को मिला होगा आपका ऐसा ब्यक्तित्व है जो हम जैसे छोटे भाईयों के लिए प्रेणा सुरोत है जब कभी भी हम लोग बिद्यार्थी जीवन में परेसान होते थे आपका डांट आपका प्यार बहुत कुछ सीखाता था आज आपके बीच आएं आप लोगों को संबोधित कियें एक बार उजुवल भहिया के लिए जोड़दार तालें आप गया में हिंदुस्तान से जुड़े हुए हिंदुस्तान के पत्रकारिता जगत में आपकी काफी नाम उची है पत्ना से ही गया में आपके ट्रांसफर हुई है और आज भी गुरु के प्रति वहीं सने वहीं समर्पन वहीं भाव ये सधारन चीज नहीं हो सकती वरना आज छोटे छोटे पदू पर जाकर भी लोग अपनी दुनिया में खो जाते हैं आप पटना आएं आठ साड़े 8 में सीधे भाग के आखे गुरु देव के गोध में बैठ गया है ये प्रेजणा आखिर आता कहां से है ये कही न कही हमारे अंदर के संसकार से आता है हमारे अंदर के परिवर्तन से आता है वरना बहुत लोग पहले पटना आते हैं जिसको गुर्देव ने समारा है जो दुनिया की तमाम चका चौंद को छोड़के और सीधे आपकी दरबार में आता है मेरे मित्र आने के साथ ही आपके बीच आके आपको प्यार भड़ा उद्वोधन, मागदर्सन, सने अपना बरसाएं हम फिर से इसके लिए युवा प्रकोस्ट के तरफ से धन्यबाद देते हैं मेरे मित्र ये अपना जो युवा प्रकोस्ट है एक परिवार की भाती है यहां आप आते हैं कोई भागलपुर का, कोई गया का, कोई कहीं का, कोई कहीं का, अलग-अलग जिलो से कई भाई तो हमारे बैठे हैं जो अलग राज्य से आए हैं आखिर क्यों आते हो यहां क्या मिलता है आपको कई बार आप अकेला में बैठ के सोचते होंगे कि आखिर हमिवा प्रकोस्ट में क्या मिलता है आप अपने रूम पर गद्दे वाले चोकी पर बैठते हो, सोते हो, यहाँ सिंपल सा दरी पर बिठाया जाता है, उभी नीचे से बहुत भाई को गड़ता भी होगा, यह हाड वाली दरी है, मेरे मित्र, यह मानो की नजर से देखोगे तो दरी है, और ममता की नजर से पर बिच्छा हुआ एक कपड़ा है, और प्यार से देखोगे तो गुरुवर का गोद है, यहाँ परिवार जैसा प्यार मिलता है, यहाँ गारजियन जैसा समालने वाली बाणी मिलती है, सब्द मिलते हैं, भाई लोग मिलते हैं, और सबसे बड़ी बात जीवन समारने की कल मिलती है, हम लोग भी जब 2001 में जुड़े थे, इसी में चलता था यह प्रकोस्ट, यह च्छतोत नहीं था, यहाँ पर टीन का सेड़ था और अंदर, हम लोग भी जब जुड़े, जुडने के साथ लगा कि आखिर यहाँ आने से क्या फायदा है, एक सड़ आएं, दो सड़ में आएं, तीन सड़ने आएं, मान लिए बुद्धी बिना फायदा का कोई काम नहीं करता है, पढ़ इसलिए रहे हैं, कि माल कम आएंगे, नौलेज के लिए कितने लोग पढ़ते हैं, कोई भाई काये कि हम भया इसलिए पढ़ आएं, कि नौलेज बढ़ जाए, जुड़ फोकस्ड है, क्या करना है, यहां तो भी नहीं मिलने वाला था, लेकिन क्या कारण था जो लगातार खींचे चले आएं, मेरे मेत्रे हम लोग नहीं आएं, डॉक्टर चिनमे पंडिया जी जो प्रोवीसी हैं अपने, देव संस्कृति भी सुबी द्याले का, उनका एक लेक् के बाद आपकी बहाली होती है, किसी भी बड़े पद पर आईयस बनना है, आप इंटर्व्यू पास करते हो, तब आईयस बनते हो, वैसे ही गायत्री परिवार में हर व्यक्ति जो आके जुड़ा है, परंपुजी गुर्देव द्वारा कहीं न कहीं उस आत्मा का ले आए, नहीं, मित्र तो बहुत बार कहा, बहुत जगह कहा, कहा नहीं गए, कई बार आप पर दबावा ना चलिये न, छोड़ो ना मंदिर जाकर क्या करेंगे, अब मेरे मित्र अगर यहां आएं हैं तो क्या करना है, जीवन में सबसे सिंपल काम है अपने आपको सुधार लेकिन मनुस्य से यहीं नहीं हो पाता है, सबसे सिंपल काम है कि आप अपने जीवन की बुराईयों को त्याक दीजिए, ना इसमें पैसा लगता है, ना इसमें किसी भी तरह का दबाव है, आपको अच्छे बनने में पैसा खर्च होता है, क्या, आपको यह कि हम प्रतेक द एक बात अपनी जीवन में उतारेंगे, एक ही बात, जैसे आज जूट नहीं बोलना है, इसका मतलब यह नहीं सुचिए, आज नहीं बोलना है, कल आज वाला भी पूरा कर लेना है, कई भाई दिमाग लगा दिये, कि आज नहीं बोलना है तो चलिए, भाई आज वाला तो कल स्टॉक जो बचा है उमेंटेन कर लेंगे एक चीज आज जूट नहीं बोलना है आज समय का दुरूप योग नहीं करना है और यह आज एक दिन हो फिर कल अगले दिन आप सोचिए कोई बात नहीं एक दिन आज हमारा बेहतर तरीके से सेलफ एस्टडी हुआ मैंने ही मंदारी स से काम किया जूट नहीं बोला चलो एक दिन अच्छा हुए अगला दिन भी करके देखते हैं यह एक एक दिन जब जोड़ते चले जाएगा एक सब्ता बन जाएगा एक सब्ता के बाद एक महीना बनेगा और हैबिटी सेकेंड नेचर बनके आपके जीवन में अच्छा ही आ होता है बिल्डिंग लेकिन आखी डालने वाला कोई तो चाहिए कोई कारीगर चाहिए मिस्तिरी चाहिए कोई बुद्धी जीवी ब्यक्ति चाहिए जो एक नक्से के सांथ इसको खुबसूरत बनाएं मेरे मित्र वो कारीगर कोई और नहीं हमारे परंपुज्य अब कई भाईयो के मन में आता है भाया हम लोग देखे नहीं है यह कैसे ऐसे भावना कर ले कि गुर्देव हम लोगों को सवारेंगे मेरे मित्रा आपमें से सबलुक विज्यान के विद्ध्यारती बैटे आएं किसी ने अक्सिजन को देखा है बोल नहीं रहें लेकिन प्ल सब्वाराज के पास लगने आपको घर्मी लगती है इसी रोम में बैठते της प्रफ़ार ले एक वैसे ही अगर नियमित्ता पुर्भक सरदा के साल गुर्दयों के सामने बैठते आपके जीवन की बुराईयां समाप्तों होती है बाकी आपको अभी करने की अवासकता नहीं है बहुत बड़ी बड़ी साधना करने के बजाए अगर गायतरी मंत्र की छोटी साधना नियमित्ता पुर्वख विद्यार्थी जीवन से किया जाये तो सम्मोग को भी सम्मोग किया जा सक दिक्कत तो यहां है कि हम लोग 8 घंटा सो लेते हैं वर्ल्ड एल्थ बैंक जो होता है उससाब सर्वे मनुष्य का निकालते हैं लोग वो बताते हैं कि हम 29 बर्स सोने में बिताते हैं अपने जीवनकाल का एक एब है साड़े 29 साल सोने में बिताते हैं हम लोग बचे हुए जो साल बचा उसके बाद वाला अपने पढ़ाई करने से तमाम चीजों में हम लोग व्यतीत करते हैं साड़े 29 साल सोने में बिता सकते हैं लेकिन 20 मीनट के हिसाब से प्रतिक दिंसाबना करने में किनी भाई का क्लास छुब जाता है खिनिवाई का निंद नहीं खोलता है मेरे मित्र जो अब मनुस्ष से अपने जिवन को सुधारने में प्रतेग दीन अपने लिए 20 मिनट नही आइटियन मनेंगे, हम बैंक पियो बनेंगे, हम रेलबे में जाएंगे, मेरे मित्र आप प्रते एक जगह जाईए, आप प्रमात्मा करें, गुर्देव माता जी करें कि जो आपकी इक्छा है वो पूर्णो, लेकिन एक आग्रह जरूर आप से है, पद पर बैटा हुआ पदा पर चलने वाला सधारन मानों से महा मानों बन जाता है, आप विद्यारती हो, एक वो भी विद्यारती है जो कान में येरफोन डाल के टाइम वेस्ट करता है, लड़कियों के पीछे भागता है, नेट की दुनिया में अपने आपको डुबा के रखा है, पटना के तमाम बु टीन को ठीक रखता है, अपने आपको ठीक रखता है, इसलिए नहीं कि मेरा जीवन सफल हो जाए, इसलिए कि मेरा जन्म इसी कारण हुआ है, और इसको हम बेहतर बनाएंगे, मेरे मित्रे, आप जब घर से आये थे, याद कर ये वो दिन, जब आपने अपने माबाप के पैर हम से महीं काता, कुछ उसकी आँखे भी काती है, कुछ उसका प्यार, कुछ एमोसंस, कुछ भाव, उसको पढ़ो ना, एक बेटे के रूप में, आप से प्रस्न पुछती है, बेटे जातो रहे हो, मा की ममता से दूर, लेकिन अपनी मा का इज़त रखोगे न, और आप जु आप भी देते हो, पैर छुके हाँ, लेकिन यहाँ आने के बाद भूल जाते हो, वो निगाहे भीदा करते हुए, आशुओं के साथ भीदा की, इसमें से बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे, जो पहले क्लास से लेके मैट्रिक तत, कभी अपने माबाप से दूर नहीं हुए, और जिस दिन उन्होंने अपने जिगर के टुकड़ा को जिगर से दूर किया, सीने से लगा के कहा बेटा दूर तो जा रहे हो, लेकिन अपने माबाप की इज़त के सांथ कभी भी समझोता मत करना, क्या इस धर्कन को, इस दर्द को, इस पीडा को, इस कस्ट को, इस भावना को, आपने अपने जिवन में उतारा, उस मा की कांती होई, जुबानों ने आशिर बात देते हुए कहा, बेटे जा रहे हो, लेकिन थोड़ी सी अपनी पिता के ध्यान रखना, चालिस चोवालिस डिगडी टेंपरेचर में आज भी द्यारती अपने लोज में पंके के नीचे बैठता है, क्लास में पंके के नीचे पढ़ता है, लेकिन इसी तपती हुई धूप में हमारे माबाप, को चोवालिस से पैंतालिस डिगडी टेंपरेचर में खेतों में काम क करते हैं मेनद करते हैं मज़बूरी करते ऑफिस भी जाते हैं सधारन करमचारी है तो वह 60 साल 55 साल की उम्र में अपनी हडियों को घीशते हैं और उस्Ta कमाई देते हैं अपने बैटे को कि आज भले ही कस्ट से मैं पैसा ले रहा हूँ लेकिन मेरा बेटा एक दिन मेरा नाम रौसन करेगा वो खेतों में काम करने वाले किसान हो दुकानों पर समान बेचने वाला दुकानदार हो घर में बैटा हुआ सधारन सा पिता हो या करमचारी बना हुआ बाप हो हर बेटी हमेशा अपने बेटे की भावनाओं को समझते हुए आपके उज्वल वविस्य की कलपना करता है और मनी मन दुहराता है तुझे सुरज कहूँ या चन्दा तुझे दीप कहूँ या तारा मेरा नाम करेगा रोसन जग में मेरा राज़ दुलारा क्या ये सब्द आपके कानों में गुञ्चते है अगर गुञ्चता है तो आपके अंदर अध्यातनिक्ता का बुद है अगर नहीं गुञ्चता है मेरे मित्र आज से सुरू करो be practical अप आज से सुरू करो प्रमात्मा के सामने बैट के पूरी भावनाओं के साथ 20 से 30 मिनट गैतरी मंत्र की साधना करो दुनिया में किसी की अवसेता नहीं है कि हमारी बुराई को दूर करे अपने आप गैतरी की साधना करने से जीवन की तमाम बुराईयां दूर हो जाती है तमाम बुराईयां दूर होती है मेरे मेत्र यह प्रैक्टिकल साधना उस परिवार के लिए उस पिता के लिए उस मा के लिए है जिस पिता ने उंगली पकड़ कर चलना सिखाया छोटे-छोटे पाउं से लड़ खड़ा के जब गिरते थे दुनिया का अती थी आपका बेटा गिर गया बाप को गिरना सब्द मंजुर नहीं था आके उठाके अकास में उच्छाल के करते थे मेरा बेका उच्छल गया जब नौ महीने मा ने दर्द से पाला दुनिया ने बहुत सारे बाते कही लेकिन मा उस दिन का इंतजार कर रही थे जिस दिन ये बादल में ढखा हुआ सुर्य एक दिन उदे होगा और मेरे परिवार को प्रकासित करेगा व 24 डिग्री टेंपरेचर पर हमारे माबाथ हमारे गारजियन खेतों में मेहनत कर सकते हैं तो हम पंखे के नीचे बैट के आठ घंटा पढ़ाई क्यों नहीं कर सकते हैं हम पंखे के नीचे बैट के अपने जीवन को क्यों नहीं सुधार सकते हैं मेरे मित्र यहां से बताने व के पास जाईएगा चढ़ा देता है थोड़े देर के लिए तो मेंटेन हो जाता है लेकिन आप भी ज्ञान के विद्यारती बैटे हुए है उस मनुस्य के सरीर में बलड बनना बनन हो जाए तो क्या वो मनुस्य जिवित रह पाएगा चढ़ाया हुआ बलड कितना काम आएगा हम बोले भाईया बोले अभी हमारे उज्ञल भाईया बोले भाई अभी सेख जी बोले राजी जी बोले जो भी बोले यह चढ़ाया हुआ बलड है जब तक स्वेम आपके अंदर अच्छे विचारों को अपनाने की टेंडेंसी नहीं आएगी यह चढ़ाया हुआ बलड बह कि युवा यह हैुआ वह है कई बार धर्म के नाम पर भी परिवासा अपने अनुसार हर देकत्ती देता है हम लोगों से भी कई बार आपके जैसे प्यारे भाई लोग पुषते हैं भ Congmême की परिवासा क्या है मेरे मित्र इतने पड़े लिके हम लोग नहीं है कि धर्म की परिवासा बताएं लेकिन टुटी-पोटी सब्दों में जो धर्म की परिवासा हम लोगों को आती है वो मात्र एक है कि हर मनुष्य अपने कर्मों को अगर ठीक कर ले इससे बड़ा धर्म इस दुनिया में कुछ नहीं ह हो सकता है अपने धर्म को सही कर लीजिए आपका धर्म सही हो जाएगा इससे बड़ी परिवासा आप क्या हो सकती है मेरे मित्रे आप यहां आते हो आपसे भाव भरा निवेदन है यहां बोले कोई सुनाए कोई सब्द किसी का हो भाव गुर्देव का होता है ताकत अकास में पतंग उड़ता है और दुनिया को लगता है क्या घजब है अकास में पतंग उड़ रहा है पतंग की कोई आउकात नहीं है वह तो छंता है उड़ाने वाले की उंगली में जो अकास चुमवाता है कई बार हार्मोनियम बजता है लोग भूस हो जाता है वह उस बजाने वाले की उंगली पर है जो हार्मोनियम से आवाज निकाल के लोगों को थिरका देता है एक बार भगवान स्री क्रिस्न से रादा पूछती है कि प्रेमिका हम को मानते हैं और आप बांसुरी को हमेशा जुबान से लगाये रहते हैं आखिर क्या बात है भगवान स्री क्रिस्न ने बड़ी भी नम्रता से जवाब दिया कि जिस दिन मनों से अपने आपको उस बांसुरी की तरह खाली कर देगा उस दिन से प्रमात्मा उसको अपनी हिर्दे में बैठा लेंगे हम जब तक अपने अंदर कचड़ा भड़े रहते है कोई जगा नहीं है जिस दिन अपने आपको बुराईयों से खाली कर देते हैं गुर्देव की गोद में जगा मिलता है यहीं बिद्यार्थी मन से पढ़ता भी है और यहीं बिद्यार्थी पदा दिकारी होके समाज की सेवा भी करता है बस इसी भाव से यहां बुलाया जाता है मेरे मित्र बहुत समय नहीं लेते हुए हम सब के प्रेणा शुरोत परमादर्निय मनिस